हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम Subtraction के क्वेश्चंस करेंगे। क्वेश्चंस करने के बाद हम उन्हें चेक करना भी सीखेंगे कि वो क्वेश्चन सही है या नहीं। तो इस वीडियो में हम Subtract And Check के क्वेश्चंस करेंगे। चलिए फर्स्ट क्वेश्चन करते हैं। हमें यहाँ पे क्वेश्चन लिखा हुआ है 3169 subtracted by 1345। हमें 3186 को में से 1345 को Subtract करना है। तो नॉर्मली जैसे हमें पहले तो चेक, अ, Subtract करना है, तो हम जैसे Subtract करते हैं इनको वैसे Subtract करेंगे। तो इसमें से इसे माइनस कर लेते हैं। 6 में से 5 को माइनस करेंगे तो कितना आएगा 1, 4, 8 में से 4 को माइनस किया तो 4। अब यहाँ 1 है तो कैरी लेंगे, कैरी लिया तो यहाँ हो गया 11, 11 में से 3 को Subtract करेंगे तो कितना आ जाएगा 8, और यहाँ पे 2, 2 में से 1 को किया तो 1। हमारा आंसर आ गया 18,041, 1841। 1841 को हमने ये Subtract तो कर लिया, मतलब माइनस तो कर लिया। अब हम इसको चेक कैसे करेंगे? चेक करने के लिए हमें नीचे वाले दोनों नंबर को यूज करेंगे। इन दोनों नंबर को अगर हम ऐड कर दें तो हमें ये ऊपर वाला नंबर मतलब 3186 आना चाहिए इन दोनों नंबर्स को ऐड करके। अगर इन दोनों को ऐड करके ये नंबर आ जा रहा है फिर तो ठीक है, अगर नहीं आता तो हमने जो Subtract किया है वो हमारा क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। इसको हम ऐड करेंगे किस चीज़ के लिए, चेक करने के लिए। अब 5 और 1 को ऐड करेंगे तो 6, 4 4 को ऐड किया तो 8, 8 में 3 को सब प्लस करेंगे तो कितना आ जाएगा 11, 11 का 1 ऊपर कैरी और 1 और 1 2 और ऊपर 1 जो कैरी लगा था वो 3। अब देखिए ये वाला नंबर और ये वाला नंबर सेम आ गया ना। अगर इसको ऐड करने पे हमारा नंबर सेम आ जा रहा है तब तो हमारा आंसर सही है, अगर गलत, अगर सेम नहीं आता तो इसका मतलब हो जाता है जो हमने यहाँ पे माइनस किया है वो हमने गलत किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। 4573 में से हमें Subtract करना है 2486 को। Subtract करेंगे, 13 में से 6 करेंगे क्योंकि 3 में से तो जाएगा नहीं, 1 कैरी ले लेंगे, 1 बोरो ले लेंगे। बोरो लेने के बाद कितना हो गया 13, 13 में से 6 को माइनस करा तो कितना आ जाएगा हमारा 7, यहाँ बचा 6, 6 से भी 8 नहीं जा सकता तो 1 बोरो लेगा 5 से, 16 में से 8 को माइनस किया तो 8, यहाँ बचा 4, 4 में से 4 माइनस किया 0, 2 में से 4 में से 2 माइनस किया तो 2, तो हमारे यहाँ पे कितना आ जाएगा, हमारा आंसर ये आ गया। अब चेक करने के लिए क्या करते हैं, नीचे के दोनों नंबर को ऐड करते हैं, मतलब जिस नंबर को हमने माइनस किया है वो नंबर और जो हमारा आंसर आया है वो नंबर, इन दोनों को ऐड करेंगे। इसे ऐड कर लेते हैं। इसे ऐड करने पे क्या आएगा, सिक्स और सेवन को ऐड किया तो कितना आ जाएगा, थर्टीन, वन ऊपर कैरी, एट एट कितना होगा सिक्सटीन और वन सेवनटीन का वन फिर कैरी, फाइव और ऊपर वाला वन से फोर और ऊपर जो वन कैरी लगा है वो फाइव और ये four four two two four same आ गया। इसका मीन्स हमारा ये जो आंसर आया है वो बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। फाइव थ्री वन ज़ीरो में से Subtract करना है हमें one eight four zero. Zero में से ज़ीरो करेंगे तो ज़ीरो आ जाएगा। यहाँ पे वन है और ये नीचे फोर है तो क्या करेंगे, वन बोरो ले लेंगे। वन बोरो लिया हमारे पास तो कितना हो गया, इलेवन में से फोर Subtract करेंगे तो सेवन, यहाँ बचा टू, टू में से एट नहीं जाएगा तो फिर से वन बोरो लेंगे। ट्वेल्व में से एट माइनस करेंगे तो फोर, यहाँ पे बचा फोर, फोर में से वन माइनस किया तो थ्री। आंसर आ गया थ्री थाउजेंड फोर हंड्रेड सेवेंटी। अब इन दोनों को नीचे चेक करने के लिए क्या कर रहे हैं हम, ऐड करेंगे। किसको, जिस नंबर को हमने माइनस किया है ये नंबर और नीचे वाला नंबर, इन दोनों को ऐड कर लेते हैं। जीरो में जीरो ऐड किया तो जीरो ही आएगा। सेवन और फोर को ऐड किया हमने तो कितना आ गया हमारा थर्टीन। सेवन और फोर को ऐड करेंगे तो हमारा कितना आएगा इलेवन। इलेवन, वन ऊपर कैरी लगा, एट और फोर ट्वेल्व और वन, एट और फोर ट्वेल्व और वन थर्टीन, फिर वन ऊपर कैरी, थ्री फोर और ऊपर वाला वन फाइव, तो कितना आ गया हमारा सेम आ गया फाइव थाउजेंड थ्री हंड्रेड टेन। और फाइव थाउजेंड थ्री हंड्रेड टेन में से हमने क्या किया था, Subtract किया था, तो हमारे दोनों आंसर क्या आ गए, सेम आ गए। इसका मीन्स हमारा आंसर बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। टू वन फोर थ्री में से Subtract करना है वन थ्री एट टू को, इसे Subtract करते हैं। थ्री में से वन टू को Subtract किया तो वन, एट में से फोर तो जाएगा नहीं तो कैरी ले लेंगे। फोर्टीन में से एट को Subtract करेंगे तो सिक्स, यहाँ हो गया जीरो, वन कैरी लिया। टेन में से थ्री को Subtract करेंगे तो सेवन, यहाँ पे भी वन बचा है क्योंकि यहाँ पे कैरी उसने बोरो दे दिया था, और वन में से वन को Subtract किया तो जीरो, तो हमारा आंसर क्या आया हमारा सेवन हंड्रेड सिक्सटी वन। अब इसे चेक करना है तो चेक करने के लिए क्या करते हैं, नीचे वाले दोनों नंबर को ऐड करते हैं।
इसे ऐड कर लेंगे अब हम। टू में वन ऐड किया तो थ्री, सिक्स में एट में सिक्स ऐड करेंगे तो फोर्टीन का फोर, वन ऊपर कैरी, सेवन और थ्री टेन और वन इलेवन और इलेवन फिर वन कैरी लगा तो यहाँ पे आ गया टू। आंसर सेम आए, इसका मीन्स हमारा क्वेश्चन बिल्कुल सही है। आई होप आप लोगों को ये क्वेश्चन समझ में आए होंगे कि कुछ Subtract करने के बाद उसको चेक कैसे किया जाता है। Thank you.